आज इस बड़े पठाखे से पुरा गाउ हिला दूंगा और चिंटू और चिंकी को दिखा दूंगा कि मेरे पास भी बड़ा पठाखा है चिंकी, इस पठाखे को कहाँ पर फोड़े समझ में नहीं आ रहा है चलो वहाँ फोड़ते हैं हाँ चलो भागो यहां से यहां पर पठाखे मत फोरना कम से कम एक तो फोर लेने दो भागो नहीं तो डंडे से मारूंगा जल्दी भागो चिंटू पता नहीं कहां कहां से चले आते हैं हाँ यहीं फोरता हूं चिंटू और चिंकी के घर के सामने और उनका घर उड़ा दूंगा अरे चिंकी वो देखो वहां पर सूपर हीरो हमारे घर के सामने बड़ा सा पठाखा फोरने वाला है हाँ इतना बड़ा पठाखा अरे उससे तो हमारा घर भी गिर जाएगा रुको मेरे पास एक उपाए है चल आग पकड़ ले और पूरा महला को हिला दे इतना देर हो गया यह जल क्यों नहीं रहा कहीं यह पठाखा लगली तो नहीं है अब मज़ा आएगा देखना चिंकी कैसे वो सूपर हिरो डरता है जल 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 अरे जलना अर ददा फट गया अरे वो बम तो वही पर सही सलामत परा हुआ है तो फटा क्या कहीं भुकम तो नहीं आ गया चलो चिंकी उस बड़े पटाखे को लेकर भाग जाते है और उसे हम उसके घर के सामने फोड़ेंगे हाँ चलो बाप रे मेरे तो डर के मारे गुर्दे सिकुड गये थे जल्दी जल्दी दोड़ो चिंकी नहीं तो वो सूपर हिरो हमें देख लेगा सूपर हिरो ने देख लिया चोरो अरे उसने हमें देख लिया चिंकी अरे रुक जाओ चोरो वो मेरा पटाखा है उसे तुम दोनों लेकर नहीं भाग सकते लेकिन हम तो लेकर भाग रहे हैं चिंकी वो आ रहा है चलो छुप जाते हैं कहां चले गए वो दोनों कहीं नहीं दिख रहे हैं काकरोच काकरोच भागो चिंकी यहाँ पर काकरोच है अच्छा तो वहां छुपे हुए थे वो दोनों अभी बताता हूँ चिंटू हो देखो वहाँ स्टेशन पर ट्रेन खड़ी है चलो इस पठाके को ट्रेन से लेकर भागते हैं हाँ यह ठीक रहेगा चिंकी जल्दी जल्दी दोड़ो ट्रेन चलने वाली है वो सीटी मा रही है यह दोनों ट्रेन के पास क्यो जा रहे हैं अब जल्दी उस पठाके को अभी ट्रेन में डालो चिंटू अच्छा तो वो दोनों ट्रेन से भागने की तयारी में है ट्रेन के दर्वाजे को बंद कर दो चिंटू अरे चिंटू अर्चिंकी दर्वाजा खोलो वो मेरा पठाखा है अब यह हमारा है हम तुमें नहीं देंगे तुम हमारे घर को उड़ाने वाले थे अरे वो लोकल पठाखा है वो बहुत धीरे से फढ़ता है ऐसा है तो आओ इसे इसी ट्रेन में फोड़ते हैं तुम दोनों यहीं पर रहो मैं उसमें आग लगाती हूँ ठीक है तुम ही जलाओ जाओ